नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको महाभारत से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं, महाभारत से जुड़ी कुछ ऐसी चीजें दिखाने वाले हैं जिन्हें सोचकर आप भी हैरान हो जाएंगे, जिन्हें देखकर आपको लगेगा कि आपने आज कुछ नया जाना है। महाभारत के युद्ध की बात करें तो महाभारत के युद्ध में एक से बढ़कर एक महान और शक्तिशाली योद्धाओं ने भाग लिया था। जैसा कि आप सभी जानते हैं, महाभारत के युद्ध में कुरुक्षेत्र की भूमि पर कौरवों की तरफ से बड़े बड़े योद्धाओं ने भाग लिया था, जिनमें विशेष थे महामहिम भीष्म, आचार्य द्रोणाचार्य, सूर्यपुत्र कर्ण, अश्वत्थामा, कृपाचार्य और दुर्योधन। और वहीं दूसरी तरफ पांडवों के साथ श्री कृष्ण थे और पांडवों के पक्ष से कई बड़े योद्धाओं ने भी इस युद्ध में भाग लिया था। लेकिन महाभारत काल में कुछ योद्धा ऐसे भी थे जिन्होंने युद्ध में भाग ही नहीं लिया। ऐसे कुछ योद्धा जो युद्ध भूमि से दूर रहे थे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वे कौन-कौन से योद्धा थे जो परम शक्तिशाली थे और जिन्होंने युद्ध में भाग नहीं लिया। और इसी के साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि यदि इन योद्धाओं ने युद्ध में भाग लिया होता तो युद्ध के हालात कैसे होते। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, शिशुपाल, जो कि जरासंध का खास और श्री कृष्ण की बुआ का लड़का था। शिशुपाल भी बहुत ही शक्तिशाली था। श्री कृष्ण ने अपनी बुआ को वचन दिया था कि वह शिशुपाल के सौ ऐसे गुनाह क्षमा कर देंगे जिसका दंड मृत्यु दंड देने योग्य है और उसे सुधारने के लिए उसे सौ अवसर दिए जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण ने रुक्मणी से विवाह किया था, किंतु रुक्मणी का भाई रुक्मी ने रुक्मणी का विवाह शिशुपाल से करने का वचन दिया था, लेकिन रुक्मणी शिशुपाल से विवाह नहीं करना चाहती थी। वह भगवान श्री कृष्ण से प्रेम करती थी। इसी वजह से श्री कृष्ण ने रुक्मणी का हरण किया और उनसे विवाह कर लिया था। तब शिशुपाल ने इसे कृष्ण द्वारा किया गया अपना अपमान समझा। श्री कृष्ण ने शिशुपाल के सौ अपराध तो क्षमा कर दिए थे और उसके द्वारा किए गए एक सौ एकवें अपराध पर श्री कृष्ण ने शिशुपाल का सिर धड़ से अलग कर दिया था और इस प्रकार शिशुपाल को युद्ध से पहले ही युद्ध से हटा दिया गया था। नंबर दो, जरासंध। जरासंध बहुत ही निर्दय, ताकतवर और क्रूर था। यह जरासंध महाभारत के युद्ध में हिस्सा लेता तो शायद युद्ध का रुख कुछ और ही होता, लेकिन श्री कृष्ण को इस बात का ज्ञान था कि महाभारत का युद्ध होना तय है, इसलिए उन्होंने युद्ध से पहले ही जरासंध को मारने की युक्ति सोच ली थी। श्री कृष्ण ने भीम के हाथों जरासंध को पहले ही खत्म करवा दिया था। श्री कृष्ण भीम और अर्जुन के साथ जरासंध के राज्य पहुंचे और उसे किसी एक से युद्ध लड़ने की चुनौती दी और जरासंध ने भीम को चुना और भीम ने जरासंध को पैरों से पकड़कर उसके दो टुकड़े कर दिए, लेकिन वह टुकड़े एक बार फिर से जुड़ गए और जरासंध फिर से जीवित हो गया।
भीम ने एक बार फिर जरासंध के दो टुकड़े कर दिए और ऐसा करते करते भीम भी काफी थक गए थे। तभी श्री कृष्ण ने भीम को संकेत दिया कि एक तिनका उठाया और उन्हें दिखाया कि दोनों टुकड़ों को विपरीत दिशा में फेंको, और भीम भी श्री कृष्ण का संकेत समझ गए और भीम ने जरासंध के दो टुकड़े करके दोनों टुकड़ों को एक दूसरे के विपरीत दिशा में फेंक दिया और जरासंध का अंत हो गया। नंबर तीन, बलराम। भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई थे। बलराम ने कृष्ण को कई बार समझाया था कि हमें युद्ध में शामिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि कौरव और पांडव दोनों ही हमारे मित्र हैं। बलराम जी युधिष्ठिर से कहते हैं कि जिस तरह श्री कृष्ण है उसके विपक्ष में मैं कैसे जाऊं? भीम और दुर्योधन दोनों ही मेरे शिष्य हैं और इन्हें आपस में लड़ता देखकर मुझे कोई प्रसन्नता नहीं होगी। मैं तो तीर्थ यात्रा पर जा रहा हूं। बलराम जी शेषनाग का अवतार थे और परम बलशाली भी। यदि वो युद्ध में भाग लेते तो परिणाम क्या हो सकते थे? आपके हिसाब से क्या परिणाम बदल सकते थे? हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। नंबर चार, एकलव्य। अगर हम एकलव्य की बात करें तो एकलव्य अपनी विस्तारवादी सोच की वजह से जरासंध से जा मिला था और यही वजह थी कि गुरु द्रोणाचार्य ने उसका अंगूठा भी मांग लिया था, क्योंकि उसकी सोच से पता लग गया था उन्हें कि ये एक आक्रमणकारी, यदि उसे आज की जनरेशन या आज के ज़माने में देखें तो आक्रमणकारी और विस्तारवादी नीतियों वाले लोग कैसे होते हैं, इसलिए उनसे उनका अंगूठा मांग लिया गया था। जरासंध की ओर से एकलव्य ने कृष्ण की नगरी मथुरा पर आक्रमण किया था। माना जाता है कि एकलव्य ने एक बार यादव सेना का सफाया कर दिया था। बाद में एकलव्य का युद्ध श्री कृष्ण के साथ हुआ था और श्री कृष्ण ने एकलव्य का वध कर दिया था। नंबर पांच, कालयवन। जरासंध ने अठारह बार मथुरा नगरी पर आक्रमण किया था और अंतिम युद्ध में उसने एक विदेशी शक्तिशाली शासक कालयवन को मथुरा पर आक्रमण करने के लिए प्रेरित किया और कालयवन की सेना ने मथुरा को घेर लिया और उसने मथुरा नरेश के नाम एक संदेश भेजा और युद्ध करने के लिए एक दिन का समय भी दिया। इसके उत्तर में श्री कृष्ण ने कहा कि युद्ध सिर्फ कालयवन और कृष्ण के बीच में होगा और कालयवन ने कृष्ण की यह चुनौती स्वीकार कर ली। कालयवन भगवान शिव के वरदान से अमर था, इसलिए उसे श्री कृष्ण से भय नहीं था। जब वह कृष्ण पर आक्रमण करने गया तो भगवान कृष्ण मैदान छोड़कर भागने लगे और कालयवन भी श्री कृष्ण का पीछा करते हुए उनके पीछे गया और श्री कृष्ण एक गुफा में चले जाते हैं जहां कालयवन भी पहुंच जाता है और उसी गुफा में एक व्यक्ति सो रहा था जिसका नाम मुचुकंद था। कालयवन ने उसे देखा और उसे लगा कि श्री कृष्ण है जो यहाँ पर चद्दर ओढ़कर सो गए हैं। तब कालयवन ने उसे लात मारकर उठाया और वह सोया हुआ व्यक्ति मुचुकंद जाग गया, जिसे कलयुग के अंत तक सोए रहने का वरदान प्राप्त था और यदि कोई उसे उठाने का प्रयास करता तो उसकी क्रोध की अग्नि में वह मारा जाएगा। जब कालयवन ने मुचुकंद को उठाया तब वह वहीं पर भस्म हो गया।
इस प्रकार यह योद्धा भी महाभारत से पहले खत्म हो गया। नंबर छह, barbarik. barbarik को दुनिया का सबसे ताकतवर धनुर्धर माना गया है। धनुर्विद्या की वजह से नहीं, क्योंकि उनके पास तीन ऐसे बाण थे जिनके उपयोग से वो पूरी सेना को एक बार में खत्म कर सकते थे। barbarik भीम के पुत्र घटोत्कच का पुत्र था और barbarik इतने शक्तिशाली थे कि वह अकेले ही कौरव और पांडवों की सेना को समाप्त कर सकते थे। barbarik ने यह घोषणा कर दी कि युद्ध में जो हारेगा मैं उसी की ओर से युद्ध करूंगा। तब श्री कृष्ण barbarik के पास पहुंच गए एक ब्राह्मण वेश में और उन्हें barbarik से दान मांगा। barbarik ने कहा, ब्राह्मण आपको क्या चाहिए, मैं आपको वह दूंगा। तब श्री कृष्ण ने कहा कि तुम मुझे यह नहीं दे पाओगे। और इस प्रकार barbarik श्री कृष्ण की चाल में फंस गए और श्री कृष्ण ने barbarik से उसका शीश मांग लिया। barbarik ने ब्राह्मण में आए श्री कृष्ण को पहचान लिया था और अपनी स्वेच्छा से ही श्री कृष्ण को अपना शीश दान कर दिया। इसी बलिदान से प्रसन्न होकर श्री कृष्ण ने barbarik को वरदान दिया कि वह कलयुग में उन्हीं के नाम से पूजे जाएंगे। और श्री कृष्ण ने जिस स्थान पर barbarik का सर रखा था वह स्थान आज राजस्थान का khatu shyam है। वर्तमान में barbarik को ही khatu shyam के नाम से पूजा जाता है। तो दोस्तों, ये थे वो योद्धा जो महाभारत काल में मौजूद तो थे, लेकिन उन्होंने महाभारत के युद्ध में भाग नहीं लिया था। ये सभी योद्धा बहुत ही शक्तिशाली थे जो महाभारत के युद्ध को और भी विनाशकारी बना सकते थे। भगवान श्री कृष्ण ने पहले ही इन सभी योद्धाओं को महाभारत के युद्ध से दूर रखने के उपाय सोच लिए थे ताकि ये सब युद्ध में भाग न ले पाए। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।